जय हिंद साथियों, आइए देखते हैं गांधी युग सबसे बेहतरीन और सबसे आसान तरीका, बहुत ही सिंपल ट्रिक के माध्यम से देखेंगे आपको याद हो जाएगा। इतना बेहतरीन बताएंगे कि आप एक बार वीडियो देख लिए तो आपको जीवन में कभी भूलने वाला नहीं है, इतना बेहतरीन है। देखिएगा, सबसे पहले Gandhi ji ke bare mein जानेंगे। देखिए साथियों, मेरे वीडियो की खासियत होती है कि अगर आप आए हैं तो यहाँ से याद करके जाएंगे, इतना विश्वास है हमें। ठीक, तो थोड़ा सा शब्द इधर उधर होंगे, थोड़ा सा अलग होंगे, गलत होंगे, तो थोड़ा सा बुरा नहीं मानना है, क्योंकि भाई हमको याद करने से मतलब है। ठीक है, और गांधी जी को मैं मानता हूँ, आप भी मानते होंगे, बहुत लोग मानते हैं। ठीक है, वो हमारे पूज्य हैं। उनहत्तर पोजीशन आपको याद रहेगा कि दो अक्टूबर उनहत्तर में गांधी जी का जन्म हुआ था। कहाँ पर? पोरबंदर गुजरात में। कहाँ पर? पोरबंदर गुजरात में। सिंपल है। पिता का नाम क्या था? कर्मचंद्र गांधी। क्या नाम था? कर्मचंद्र गांधी। माता का नाम क्या था? गांधी जी के माता का नाम था पुतली बाई। क्या था? पुतली बाई। अब इनके माता का नाम और पत्नी का नाम में कंफ्यूजन होता है किसी किसी बच्चे को, सबको नहीं होता है, जो भाई एक्सीलेंट उनको नहीं होता है। तो माता तो माता के क्या थे? पुतली के आँख के तारे थे। पुतली पुतली होती है ना आँख में, तो उस आँख के तारे थे गांधी जी। ठीक है, अपने माता का आदमी रहता ना पुतली का तारा, तो पुतली बाई इनके माता का नाम था। ठीक, सिंपल है, भूलेगा नहीं। आइए, पत्नी का नाम था कस्तूरबा गांधी। क्या था? कस्तूरबा गांधी। तो पत्नी कष्ट में क्या करती है? सहारा देती है। तो कष्ट में सहारा देती है आपका, तो कष्ट से हो जाएगा कस्तूरबा गांधी। ठीक है, माता का नाम पुतली के तारे थे तो पुतली बाई। पत्नी क्या करती है? कष्ट में सहारा देती है, तो कष्ट से कस्तूरबा गांधी। सिंपल है। जन्म इनका दो अक्टूबर उनहत्तर पोजीशन। ठीक, अब है साथियों, गांधी जी के गुरु का क्या नाम था? गोपाल कृष्ण गोखले। क्वेश्चन पूछेगा कि गांधी जी के गुरु का नाम क्या था, तो गोपाल कृष्ण गोखले। कैसे इसको याद कर सकते हैं? देखिए सिंपल है। गुरु जो है क्या पढ़ाता है आपको? जीके पढ़ाता है, तो जीके गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले जीके पढ़ाता है। ये गुरु से अपने जीके पढ़े थे, तो गोपाल से हो जाएगा ना गोपाल कृष्ण गोखले। ठीक है, ठीक है। आइए, इनका नाम था जीके गोखले कह सकते हैं या गोपाल कृष्ण गोखले। अब देखते हैं Gandhi ji ke bare mein. देखिए कहानी यहाँ से शुरुआत होती है।
कि गांधी जी जाते हैं लंदन पढ़ने के बाद, पढ़ने के बाद आते हैं। क्वेश्चन नहीं पूछता कि लंदन कब गए, क्या किए लंदन में, लंदन का नहीं क्वेश्चन पूछता है, अफ्रीका का क्वेश्चन पूछता है। तो आइए देखते हैं उस कहानी को, समझते हैं। देखिए साथियों, गांधी जी अफ्रीका जाना था तो कहे कि हमको तीर लाओ, तीरी पर बैठ के चले जाएंगे, उड़ते हुए चले जाएंगे, ठीक है। तीर मारने गए, कहाँ पर? अफ्रीका में किसी को तीर मारना था, तो इस तीर पर बैठ के तीर मारने गए किसी को अफ्रीका, ठीक है। तो तीर से हम याद करेंगे तिरानवे, मतलब कि गांधी जी अठारह सौ तिरानवे में अफ्रीका गए थे। क्वेश्चन पूछेगा कि गांधी जी अफ्रीका कब गए, तो तीर मारने गए थे किसी को, तो तीर से तिरानवे, तीर से तिरानवे, अठारह सौ तिरानवे में गए थे गांधी जी। अब यह गांधी जी पहुँचे डरबन, और डरबन से जा रहे थे पिटोरिया, ठीक है। क्या करने? पीटने जा रहे थे किसी रिया को, पीटने जा रहे थे, ठीक है। पीटने से पीटने पिटोरिया, मतलब पिटोरिया को पीटने जा रहे थे गांधी जी। स्टेशन पर बैठे ट्रेन में, ए क्लास का टिकट लिए, गाड़ी में बैठ गए। आया टीटी, बोला टिकट लिए हो? गांधी जी बोले हाँ टिकट लिए हैं भाई, लेकिन देखे तो काला है। तो बोला कि काला लोग एक क्लास में नहीं बैठता है, ए वन क्लास में काले लोग को not allowed है, ठीक है। और उसने क्या किया कि इनका झोला झक्कड़ लिया, स्टेशन पर फेंक दिया उठा के, ठीक है, और इनको भगा दिया, निकलो निकलो। अब गांधी जी गुस्सा हो गए। अब जाके गांधी जी भैया लंदन में केस कर दिए, बोले जब हमको बैठाना नहीं था तो टिकट दिया क्यों भाई तुम? इसके ऊपर एक केस जीत गए और ठीक है बहबाई हो गई, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछता है कि किस स्टेशन पे गांधी जी को उतारा गया था? पीटर मेजर्ट वर्ग, ठीक है। तो ये वर्ग में उतार दिया गया कि भैया उतरो तुम, ठीक है। और वहाँ स्टेशन पर उतर गए चुपचाप, कुछ नहीं मिल रहा खाने को, बर्गर मिला खाने को, क्या मिला? बर्गर में वर्ग, ठीक है। बर्गर स्टेशन पर मिला खाने को, तो इसी स्टेशन पर उतरे और बर्गर खाए, पीटर मेटर्ज वर्ग, ठीक है। ये स्टेशन का नाम है। ये बर्गर आपको याद रहेगा तो सिंपल है, आपको याद रहेगा कि इसी स्टेशन पर उतरे थे, ठीक है। वहाँ पर कुछ नहीं मिला, बर्गर मिला, बर्गर खा लिए। तीसरा क्वेश्चन क्या पूछेगा? तीसरा क्वेश्चन ये पूछेगा साथियों कि गांधी जी जब दक्षिण अफ्रीका जा रहे थे, जिनको उतार दिया गया, वो कहाँ जा रहे थे? कहाँ जा रहे थे? पिटोरिया जा रहे थे। क्या करने? किसी को पीटने जा रहे थे। किसको? रिया को। किसको? रिया को पीटने जा रहे थे, ठीक है। आंदोलन करना था भाई, तो पीटने जा रहे थे रिया को, ठीक है। क्वेश्चन यही पूछेगा डायरेक्ट, ठीक है। कहाँ से जा रहे थे? डरबन से पिटोरिया जा रहे थे। तो ये आपका राइट आंसर क्या होगा? पिटोरिया। तीन क्वेश्चन तैयार।
देखिए तीन तरह के क्वेश्चन हो गए। पहला क्वेश्चन, गांधी जी भारत से अफ्रीका कब गए? अठारह सौ तिरानवे में तीर मारने। दूसरा क्वेश्चन, गांधी जी को किस स्टेशन पर उतारा गया था? पीटर मेजर वर्ग, ठीक, बर्गर खाने वर्ग, ठीक है। दूसरा है कि डरबन से कहाँ जा रहे थे? पिटोरिया जा रहे थे। क्या करने? किसी रिया को पीटने जा रहे थे, ठीक है। सिंपल है, तीन क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन पूछेगा कि गांधी जी भूख हड़ताल किससे सीखा? किससे सीखा? रस्किन से, ठीक है। रस्किन मतलब रसियन, रस्किन रसियन, थोड़ा सा बैठाएगा याद रहेगा, ठीक है। रस्किन से सीखा इन्होंने भूख हड़ताल। तो भूख लगी रहती है भैया बार बार, किसकी? रस्किन रसियन, ठीक है, रस्किन रसियन, ठीक है। भूख लगी रहती है बच्चों की, ठीक है। तो याद कर सकते हैं कि भूख हड़ताल इन्होंने रस्किन से सीखा है। किससे? रस्किन से। अगला क्वेश्चन क्या पूछ सकता है साथियों कि गांधी जी आंदोलन करना किससे सीखे थे या किससे प्रभावित थे? या क्वेश्चन कहेगा कि गांधी जी सबसे अधिक किससे प्रभावित थे, जिसका नाम था लियो टॉलस्टॉय। क्या था? लियो टॉलस्टॉय। ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आपके Exam में आया हुआ क्वेश्चन है। सबसे अधिक गांधी जी किससे प्रभावित थे? तो इसी व्यक्ति से प्रभावित थे। क्या था? लियो टॉलस्टॉय। ये लिखा है टाल, मतलब टी के आकार का, टाल टिल टिल, ठीक है, मतलब लंबा, ठीक है। क्या था? लियो टॉलस्टॉय, मतलब लियो मैंने क्या होता है? लंबा आदमी था कोई, खूब लंबा आदमी, ठीक है। और टाल स्टाय टी के आकार का था, तो उसी से ये आंदोलन करना, शांति से आंदोलन करना सीखे थे, ठीक। अब क्वेश्चन पूछता है साथियों कि गांधी जी अफ्रीका में क्या क्या किए। सबसे पहले उन्नीस सौ तीन ईस्वी में एक पत्रिका का इन्होंने संपादन किया जिसका नाम था the Indian opinion. क्या था? The Indian Opinion. Very very most important है। ये क्वेश्चन पूछता है कि किस पत्रिका का संपादन किया गांधी जी अफ्रीका में, तो ये था आपका the Indian opinion, ठीक है। इंडिया के नाम से है, सिंपल है। और तीन में, कब? तीन में, ठीक है। तिरानवे में गए और तीन में इन्होंने पत्रिका लिख दिया, ठीक है। अब क्वेश्चन पूछ सकता है आगे कि सबसे पहले उन्नीस सौ चार में उन्नीस सौ चार में फिनिक्स आश्रम की स्थापना किया इन्होंने। उन्नीस सौ चार ईस्वी में फिनिक्स आश्रम की स्थापना किया, कहाँ पर? अफ्रीका में। उन्नीस सौ छह में प्रथम सत्याग्रह। क्वेश्चन पूछेगा कि गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह कौन था, तो उन्नीस सौ छह ईस्वी में प्रथम सत्याग्रह, पहला क्षण, क्षण माने क्या होता है? छह। पहला क्षण इन्होंने सत्याग्रह कहाँ किया है? अफ्रीका में। कहाँ पर? अफ्रीका में किया है, जो कि उन्नीस सौ छह में है। जब भारत में पूछेगा तो आपके चंपारण में हो जाएगा, लेकिन कहाँ पूछ रहा है? अफ्रीका में प्रथम सत्याग्रह था उन्नीस सौ छह ईस्वी में। क्वेश्चन पूछेगा कि गांधी जी अफ्रीका में कौन सी पुस्तक लिखे हैं, तो कौन सी? हिंद स्वराज पुस्तक इन्होंने लिखी है। किसने? गांधी जी ने अफ्रीका में हिंद स्वराज पुस्तक उन्नीस सौ नौ ईस्वी में लिखा है। ठीक है, सन इम्पोर्टेंट नहीं है, ज़्यादातर आपको ये इम्पोर्टेंट है, लेकिन इसका बेहतरीन सन आपको क्वेश्चन पूछता है। कब पहला सत्याग्रह, कब? उन्नीस सौ छह, मतलब पहला क्षण। क्षण माने क्या होता है? क्षण, पहली क्षण बार, पहला बार, पहली बार, तो क्षण। अब इतना सब काम हो गया भैया अफ्रीका में। अब गांधी जी जाना था भारत, पैसा सब खत्म हो गया, अब क्या करें? तब इन्होंने क्या किया कि नाव लिया, एक नाव बनाई इन्होंने, ठीक है, बोले कि हम पानी से जाएंगे, मतलब समुद्र से जाएंगे। तो यहाँ से एक समुद्र पकड़े, नाव लिए, नाव से चले गए भारत। तो नाव से हम याद करेंगे, नाव से गए, नाव से, नाव से हो जाएगा नाइन, मतलब नौ जनवरी। अब पानी में गए, पानी से हो जाएगा पंद्रह, मतलब कि उन्नीस सौ पंद्रह, नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह में गांधी जी अफ्रीका से भारत वापस आए। ये क्वेश्चन पूछेगा आपके Exam में कि भारत में दक्षिण अफ्रीका से गांधी जी कब वापस आए, तो नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह में। कब? उन्नीस सौ पंद्रह में। नाव से आए तो नाव से नौ जनवरी, पानी से आए तो उन्नीस सौ पंद्रह। सिंपल है, याद रखेगा, कोई बच्चा को भूलेगा नहीं। इसीलिए साथियों नौ जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है। मतलब प्रवासी मतलब प्रवासी देशों से, मतलब दूसरे देशों से भारत वापस आना। अपने आदमी जब चला गया है, जो चला गया है वो वापस आता है तो उसी को बोलते हैं प्रवासी। मतलब प्रवासी भारतीय दिवस नौ जनवरी को इसीलिए मनाया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन पूछेगा। ये है आप गांधी जी की कहानी, इतना हो गया। अब होता है इसके बाद शुरुआत गांधी युग। अब शुरुआत होगा गांधी युग। आइए साथियों देख लेते हैं गांधी जी को थोड़ा सा, जैसे जैसे पढ़ाए हैं उसे थोड़ा सा समझ लेते हैं कहानी। सबसे पहले तो गांधी जी भारत से अफ्रीका क्या करने गए थे? तीर मारने। तो तीर से तिरानवे, अठारह सौ तिरानवे में गए थे। कहाँ जा रहे थे? किसी को पीटने जा रहे थे, रिया को। किसी ने रिया को पीटने जा रहे थे, पिटोरिया गए इन्होंने ट्रेन से बैठ के। कहाँ से? डरबन से पिटोरिया गए। ठीक है, किस स्टेशन पर उतारा दिया गया था? एक स्टेशन का नाम था जहाँ पर उतर गए और बर्गर खाने लगे, तो वर्गर बर्ग, ठीक है, पीटर मेजर वर्ग, तो बर्गर से हो जाएगा पीटर मेजर वर्ग, ठीक है, तो बर्गर से वर्गर, ठीक है, स्टेशन पर उतार दिया गया इनको, ठीक है। डरबन से पिटोरिया जा रहे थे पीटने के लिए रिया को, ठीक है, ये हो गया आपका। ये पहला सबसे भूख हड़ताल गांधी जी किससे सीखे थे? तो रस्किन से सीखे थे, रशियन रस्किन से सीखे थे भूख हड़ताल। सबसे अधिक आंदोलन किससे सीखे थे? लियो टॉलस्टॉय, मतलब कि शांति भाव से आंदोलन करना, इससे सीखे थे लियो टॉलस्टॉय से, ठीक है। और ये सबसे अधिक प्रभावित थे लियो टॉलस्टॉय, ठीक है। ये लियो मैंने लंबा आदमी था, टी के आकार का था टॉलस्टॉय, ठीक है। तो इससे प्रभावित थे गांधी जी। अब है उन्नीस सौ तीन में the Indian opinion नामक पत्रिका का संपादन किया था तीन में, ठीक है। तिरानवे में गए, तीन में ये पत्रिका इन्होंने लिखा, ठीक है। The Indian opinion simple है, सिंपल है। आगे है उन्नीस सौ चार में फिनिक्स आश्रम की स्थापना की। उन्नीस सौ छह में प्रथम क्षण क्षण छः क्षण छः में इन्होंने प्रथम सत्याग्रह किया, ठीक है। आगे है उन्नीस सौ नौ में हिंद स्वराज नामक पुस्तक इन्होंने लिखा, ठीक है। तो ये हो गया गांधी युग का प्रथम शुरुआत, गांधी जी का परिचय। सबसे पहले इधर देख लेते हैं, जन्म कब हुआ था गांधी जी का? दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में, मतलब उनहत्तर पोजीशन पर जन्म हुआ था। आगे पिता का नाम, पिता कौन थे? करमचंद्र गांधी। माता का नाम, माता के क्या थे? पुतली थे, तो पुतली बाई। पत्नी कष्ट में सहारा देती है तो कस्तूरबा गांधी। गुरु कौन थे? इनको जीके कौन पढ़ाया था? जीके गोखले, मतलब कि गोपाल कृष्ण गोखले। सिंपल है, याद हो गया गांधी जी के थोड़ी थोड़ी कहानी। अब है भारत में पैसा इनका खत्म हो गया है अफ्रीका में, ये किससे आए थे? नाव से, तो नौ जनवरी। पानी के सहारे आए तो पंद्रह में, उन्नीस सौ पंद्रह में भारत वापस आए थे। तो ये हो गया गांधी जी का जीवन जीवन परिचय। अब देखेंगे गांधी युग अगले वीडियो में।